नमस्कार, News World India आप देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ स्वाति आर्य। स्वागत है आप सभी का। घड़ी के ठीक सात बज चुके हैं और News World India में वक्त हो चुका है देश की बात का। बाहुबली नेता और पूर्व सांसद anand mohan singh सोलह साल बाद जेल से रिहा हो गया है। सारी औपचारिकताएं पूरी करने के बाद वो आज सुबह साढ़े चार बजे जेल से बाहर आया। गोपालगंज के तत्कालीन जिलाधिकारी डी एम जी कृष्णैया की हत्या के मामले में anand mohan उम्र कैद की सजा काट रहा था। anand mohan की रिहाई को लेकर बिहार सरकार की तीखी आलोचना भी हो रही है। इस बीच नीतीश सरकार के फैसले के खिलाफ पटना हाईकोर्ट में जनहित याचिका भी दाखिल की गई है और बिहार सरकार की अधिसूचना को निरस्त करने की मांग की गई है। जहां एक तरफ anand mohan की रिहाई को लेकर सियासत गर्म है, तो वहीं पटना हाईकोर्ट में नीतीश सरकार के फैसले के खिलाफ जनहित याचिका दाखिल कर दी गई है। अमर ज्योति द्वारा दायर की गई इस याचिका में बिहार सरकार की जेल मैनुअल में बदलाव के आदेश को निरस्त करने की मांग की गई है। जेल मैनुअल दो हज़ार बारह के नियम चार सौ इक्यासी आई का में संशोधन कर ड्यूटी पर तैनात लोक सेवक की हत्या वाक्य हटाए जाने के खिलाफ याचिका दायर की गई है। याचिका में कहा गया कि सरकार के फैसले से सरकारी सेवकों का मनोबल गिरेगा। ऐसे में सवाल यह भी उठता है कि क्या anand mohan की रिहाई दो हज़ार चौबीस के मद्देनजर की गई है, क्योंकि बिहार में आपको बता दें कि स्वर्ण वोटरों की बात की जाए तो लगभग पंद्रह फीसदी हैं और ये स्वर्ण वोटर्स कहीं ना कहीं बीजेपी को ज्यादा सपोर्ट करते दिखते हैं। इसके साथ ही anand mohan की स्वर्णों में पैठ है। इसी मुद्दे पर चर्चा करने के लिए आपको बता दें कि हमारे साथ कुछ एक सम्मानित पैनल भी जुड़ा गया। तो देखिए, सोलह साल बाद anand mohan की रिहाई हुई। आज सुबह साढ़े चार बजे anand mohan जेल से निकले, तड़के सुबह साढ़े चार बजे। अब इसी को लेकर सियासत गरमाई हुई है। आपको बता दें कि साल उन्नीस सौ चौरानवे को गोपालगंज के डी एम जी कृष्णैया की हत्या में anand mohan का नाम आया था और इस मामले में दो हज़ार सात में कोर्ट ने anand mohan को सजाए मौत की सजा सुनाई थी। हालांकि बाद में यह सजा आजीवन कारावास में बदल दी गई थी। anand mohan को ना तो हाई कोर्ट से राहत मिली और ना ही सुप्रीम कोर्ट से। पंद्रह सालों तक सजा काटने के बाद anand mohan अब नीतीश सरकार के एक फैसले से रिहा हो गया है और जिसके बाद सियासत भी तेज हो चुकी है।
तो देखिए, लगातार सवाल खड़े किए जा रहे हैं कि रिहाई किस वजह से की गई। ये कहा गया सरकार की तरफ से आनंद मोहन को जब रिहा किया गया कि उनका आचरण अच्छा था, लेकिन अगर बात की जाए आनंद मोहन की तो देखिए उस शख्स पर, आनंद मोहन पर अब जब वो जेल में थे तो चार चार मोबाइल फोन उनके पास से निकले थे। उसके बाद आपको बता दें, उससे पहले अगर बात की जाए तो उस पर हत्या का आरोप था और उसके बाद सरकार की तरफ से ये कहा जाता है रिहाई के वक्त कि उनका जो आचरण था इस दौरान जिस वक्त वो जेल में थे वो अच्छा था, इस बेसिस पर उनको रिहा किया गया। सवाल लगातार इसी को लेकर उठाए जा रहे हैं और इस रिहाई को दो हज़ार चौबीस के चुनाव से भी जोड़ा जा रहा है। और वहीं आनंद मोहन की रिहाई पर डी एम जी जी कृष्णैया की पत्नी ने कहा कि ऐसा वोट बैंक की राजनीति के लिए किया जा रहा है। पहले दोषी को फांसी की सजा हुई थी, फिर उसे उम्र कैद में बदल दिया गया और अब सरकार उसकी रिहाई करा रही है। ये बिल्कुल भी सही नहीं है। सुनिए उनकी तरफ से क्या कुछ कहा गया।
वो तो इनजस्टिस हुआ है हम लोगों को। हाँ, पहले उसको तो हैंग टू डेथ हुआ था, फिर बाद में लाइफ इम्प्रिजनमेंट है और उसको फिर उसका अमेंडमेंट करके, रूल का अमेंडमेंट करके उसको बाहर लाना और पॉलिटिक्स में उसको इन्वॉल्व करना, वो अच्छा डिसीजन तो नहीं है। हम लोग तो बहुत अच्छा नहीं लग रहा है हम लोगों को, तो गलत लग रहा है।
मैम, क्या लग रहा है आपको, क्यों लाया गया है उनको बाहर, क्यों लाया गया है, आपको क्या लग रहा है? बिहार गवर्नमेंट से आपको आ, क्या?
बिहार गवर्नमेंट में तो पूरा कास्ट पॉलिटिक्स है। हाँ, वो राजपूत है, वो बाहर आए तो उसको राजपूत वोट्स मिलेगा बोल के बाहर लाया गया, बस उतना ही नहीं तो क्या है। तो बाहर लेना लाने क्रिमिनल को बाहर लाने का क्या जरूरत है? वो भी चीफ मिनिस्टर इन्वॉल्व होकर उसको बाहर लाने का जरूरत नहीं है। मगर हमको तो वही लग रहा है, इलेक्शंस में उसको खड़ा कर देगा, उसको एम एल ए सीट दे देगा, उसको वो पूरा और राजपूत लोग कम्युनिटी का वोट्स मिलेगा बोल के।
तो देखिए, डी एम की पत्नी को सुना आपने, तो वहीं दूसरी तरफ आनंद मोहन की पत्नी लवली आनंद ने कहा कि हम ईश्वर, बिहार सरकार और अपने समर्थकों का आभार व्यक्त करते हैं। खुशी को शब्दों में बयां नहीं कर सकते। जी कृष्णैया की हत्या का हमें भी दर्द है। अगर ये घटना आनंद मोहन के सामने होती तब वो कभी ऐसा नहीं होने देते। हम उनकी रक्षा करने की पूरी कोशिश करते हैं। सुनिए।
ये खुशी खुशी को शब्द में नहीं बयां कर सकते हैं। सब लोग की शुभकामना रही है, सभी लोगों की शुभकामना का ये प्रतिफल है कि एक निर्दोष जो है पंद्रह साल जेल में बिता दिए, उसके बाद जा करके आज निकले हैं।
जी।
तो आप लोग भी, हमारी कोई तैयारियां नहीं है,
तैयारियां क्या हैं लवली जी? गांव में गांव में मैं देख रहा हूँ तैयारियां हुई हैं, कहीं पंडाल लगा है।
कोई अपने आप कर रहे होंगे खुश।
हाँ, मैंने समर्थक समर्थक लोग तैयारियां कर रहे हैं।
हाँ।
और वहीं आनंद मोहन की रिहाई पर बिहार के मुख्य सचिव आमिर सुबहानी ने सफाई दी है। उन्होंने कहा है कि आनंद मोहन की उनकी रिहाई को लेकर बेवजह माहौल बनाया जा रहा है। उनकी रिहाई नियम और कानून के मुताबिक हुई है। सुनिए।
हर चीज़ का एक स्पेसिफिक पता करके तो मैं नहीं आया हूँ, लेकिन मैं यही कहूँगा कि जहाँ जहाँ से पूछना और रिपोर्ट लेना आवश्यक था वो सब करके ही हुआ है। और अगर वो सारी रिपोर्टें नहीं आई होती और सारी रिपोर्टें फेवरेबल नहीं आई होती तो ये राज्य दंडादेश परिहार परिषद छोड़ने की अनुशंसा कभी।
और वहीं दूसरी तरफ ए I am I am प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि बिहार सरकार ने इस फैसले से जी कृष्णैया की दोबारा हत्या की है। आप दो हज़ार चौबीस में दलित समुदाय को बोलेंगे कि आपने एक दलित अफसर की हत्या करने वाले व्यक्ति को छोड़ दिया।
एस ऑफिसर जनाब कृष्णैया साहब की एक मॉब के जरिए उनको मारकर और उनके सर पर गोली चलाकर उनकी हत्या कर दी गई थी जब उनकी उम्र सैंतीस साल की थी। तो ये बिहार सरकार का फैसला दोबारा कृष्णैया साहब को का मर्डर है। ये सेकंड टाइम कृष्णैया का मर्डर हो रहा है जो फैसला बिहार सरकार ने लिया है। और अफसोस की बात यह है कि बिहार के जो आई ए एस ऑफिसर्स हैं, उनका एसोसिएशन है, वो बिल्कुल खामोश बैठे हुए हैं। और तीसरी बात यह है कि बिहार की सरकार और ख़ास तौर से मुख्यमंत्री वज़ीर आला जनाब नीतीश कुमार और आर जे डी के नेता तेजस्वी यादव ये भूल रहे हैं कि उस वक्त किसकी सरकार थी।
तो देखिए, बिहार के बाहुबली का जिस तरह से उसको आज छोड़ा गया, देखिए अगर बात की जाए क्योंकि आनंद मोहन की, तो सोलह साल बाद उनकी रिहाई हुई है। हत्या का आरोप उनके ऊपर था और आज सुबह साढ़े चार बजे रिहाई कर दी गई। सवाल लगातार खड़े किए जा रहे हैं और इसी को लेकर आज हम बातचीत करेंगे। लेकिन देखिए, उससे पहले तमाम जो चीजें जो लगातार राजनीतिक प्रतिक्रियाएं भी सामने निकल कर आ रही है, एक तरफ डी एम का परिवार है, उनकी तरफ से एक बार फिर से दर्द बयां किया गया। दूसरी तरफ अगर हम आनंद मोहन की पत्नी को सुनते हैं तो वो कहती हैं कि अगर डी एम की हत्या उनके सामने हुई होती तो हम उन्हें बचाने की पूरी कोशिश करते। असदुद्दीन ओवैसी कह रहे हैं कि ये सही नहीं हुआ है जिस तरह से रिहाई हुई है। दूसरी तरफ देखिए बिहार के मुख्य सचिव हैं आमिर सुबहानी, उनकी तरफ से कहा गया कि बेफालतू में बवाल किया जा रहा है इस पूरे मामले पर। इस तरह से देखिए तमाम चीजें सामने निकल कर आ रही हैं कि एक बाद एक प्रतिक्रियाएं भी सामने निकल आ रही है। लेकिन सवाल ये, क्योंकि जो सबसे बड़ा सवाल इसको लेकर खड़ा किया जा रहा है, क्योंकि देखिए दो हज़ार चौबीस ज्यादा दूर नहीं है और बड़ा गठबंधन विपक्षी पार्टियां करने की कोशिश कर रही हैं और कहीं ना कहीं वोट बैंक को लेकर काफी अहम की रिहाई मानी जा रही है। यही वजह है कि कहा जा रहा है कि जो उनकी रिहाई है उसको दो हज़ार चौबीस के चुनाव से जोड़कर देखा जा रहा है। तो देखिए इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ एक पैनल भी जुड़ चुका है। रजनीश राय है, बी जे पी प्रवक्ता हैं, वो हमारे साथ जुड़ चुके हैं और इसी के साथ ही अब्दुल बासित हैं, वो भी कुछ ही देर में जुड़ेंगे। और इस बीच अरविंद जयतिलक हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, इस बीच वो हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सबसे पहले तो रजनीश जी और अरविंद जी, आप दोनों का ही मैं बहुत बहुत स्वागत करती हूँ सर News World India पर। और रजनीश जी, मैं मेरा सवाल सबसे पहले आपसे ही होगा कि आपकी पार्टी का कोई स्टैंड अभी तक नजर नहीं आ रहा है। जिस तरह से बाहुबली आनंद मोहन की रिहाई हुई आज सोलह साल बाद, हत्या के आरोपी थे वो, और लेकिन आपकी पार्टी का अभी तक कोई स्टैंड क्लियर नहीं नजर आ रहा है इस पर। रजनीश जी, आवाज आ रही है आपको?
आपकी आवाज मेरे तक नहीं पहुंच पा रही है।
रजनीश जी सुन पा रहे हैं आप मुझे?
आपकी आवाज मेरे आपकी आवाज मुझे सुनाई नहीं दे रही है।
ठीक है। अरविंद जी, आपको मेरी आवाज आ रही है?
जी, आपकी आवाज मिल रही है।
अरविंद जी, आज जिस तरह से एक हत्या के आरोपी की रिहाई हुई सुबह साढ़े चार बजे, आनंद मोहन, बाहुबली आनंद मोहन, देखिए एक तरफ कहीं ना कहीं बिहार सरकार की किरकिरी हो रही है, दूसरी तरफ बी जे पी की बात करें, केंद्र सरकार की बात करें, कोई स्टैंड उनका नजर नहीं आ रहा है। सबसे पहले तो मैं इस रिहाई को लेकर ही आपसे आप, आपकी प्रतिक्रिया, पहली प्रतिक्रिया जानना चाहूंगी। आप इसको लेकर किस तरह से आप देख रहे हैं?
आ, स्वाति जी देखिए, नैतिकता के उच्च आदर्शों का परखा जाना कभी खत्म नहीं होता है, लेकिन जब बात सियासतदानों पर आती है तो सब कुछ बेमानी हो जाता है।
हम्म हम्म
यह जो रिहाई है ये इसके दो पक्ष हैं, एक तो इसका जो नैतिक पक्ष है, दूसरा इसका जो है राजनीतिक पक्ष है।
हम्म
नैतिक पक्ष तो यह है कि किसी एक अपराधी को जो एक समाज द्रोही रहा है, एक लोक सेवक का हत्यारा रहा है, उसकी हत्या में संलिप्त रहा है, उसको ऐसी अचानक क्या आन पड़ी, उसके बिना ये लोकतंत्र किस तरह सूना है और किस तरह से जो है समाज का भला होगा, यह समझना जो है बहुत ही कठिन है। हाँ, इसका जो है कि राजनीतिक पक्ष है। वो कहते हैं ना कि जो राजनीति जो होती है मौके की मोहताज होती है। आपने बिल्कुल सही कहा कि दो हज़ार चौबीस का लोकसभा का चुनाव है, सिर पर है, महागठबंधन तैयार हो रहा है। कहीं ना कहीं जो है अगर दो हज़ार उन्नीस का आंकड़ा देखिए तो चालीस सीटों में तकरीबन जो है सोलह सत्रह सीट बी जे पी जीत गई थी और सोलह सीट जे डी यू जीती और आर जे डी को शून्य हासिल हुआ था।
हम्म
एल जे पी छह जीती थी, कांग्रेस एक जीती थी।
हम्म
तो कहीं ना कहीं जो है महागठबंधन को लग रहा है कि अगर राजपूत बिरादरी बिहार में सवर्णों का जो है एक एक बड़ा जनाधार है, तकरीबन अठारह फीसदी है। और मजेदार बात देती है देखिए कि इनके साथ छब्बीस छब्बीस लोग छोड़े गए, एक की मृत्यु हो गई सत्ताईस लोगों में छब्बीस लोग। तो यह जो है सोशल इंजीनियरिंग की गई है, हत्यारों के साथ रिहाई करके सोशल इंजीनियरिंग की गई है। अभी तक जो है जाति की लड़ाई लड़ी जाती थी, लेकिन अब हत्यारों के जरिए जो है राजनीति को साधने की कोशिश हो रही है। अब देखिए इसमें यादव समाज के आठ लोग हैं बताए जा रहे हैं, राजपूत समाज के चार लोग हैं, भूमिहार तीन या चार हैं, इस तरह से गोरी तीन है।
हम्म
यानी संपूर्ण जो अगड़ी पिछड़ी जातियां हैं उनके उनके जो जो क्षत्रिय क्षत्रप जो अपराध के जगत में सिरमौर हुआ करते थे, जो जेल की सलाखों के पीछे थे, उनको बाहर ला करके किस तरह राजनीति की जमीन को उर्वर की जा रही है, यह बेहद ही शर्मिंदा करने वाला तथ्य है।
हम्म हम्म
यह देखिए बिहार जो है संपूर्ण क्रांति का गवाह है, जयप्रकाश नारायण का यह क्षेत्र रहा है, यहाँ से जो है क्रांति की ज्वाला निकलती थी, लेकिन आज की तारीख में देखिए कि किस तरह से उन्हीं के जो जो झंडा बरदार हैं, चाहे वो नीतीश कुमार हो, चाहे लालू प्रसाद यादव हो, ये समाजवादी डॉक्टर लोहिया और कर्पूरी ठाकुर की विरासत को ढोने वाले अपने आप को कहते हैं, लेकिन जिस तरह से ये लोग हत्यारों को बाहर ला करके समाज को डराने का, समाज की चेतना को भंग करने का, लोकतंत्र का गला घोटने का काम किया है, मुझे नहीं लगता है कि आने वाली जो पीढ़ी जो है इन्हें कभी माफ करेगी।
हम्म
अगर इनके दिमाग में ये चल रहा है कि राजपूतों को लुभा लेंगे या बाकी अन्य जातियों को लुभा लेंगे, तो ये इनकी जो समझ को मैं जो है कटघरे में रखता हूं। इसलिए कि जो दौर जो था anand mohan का, जो रॉबिन हुड की उनकी छवि हुआ करती थी, उस दौर से जो है आज का मतदाता जो है लगभग तीन करोड़ मतदाता जो है आपके अठारह साल से लेकर उनतालीस उम्र के बीच में बिहार के हैं।
हम्म
उनकी सोच जो है विकासवादी है, राष्ट्रवादी है, समाज के प्रति एक जिम्मेदारी वाला रहा है।
हम्म
वहां पे anand mohan को ला करके ये क्या साबित करना चाहते हैं, कहीं अब बैक फायर न कर जाए, मुझे तो यह आशंका लगता है। स्वाति जी।
ठीक है अरविंद जी, लौटूंगी आपके पास। रजनीश जी, अब आपको आवाज मिल पा रही है मेरी?
हाँ, आपकी आवाज़ आ पा रही है। सर्वप्रथम मैं क्षमा चाहूँगा, दरअसल मैं ट्रैवलिंग में हूँ तो इस वजह से मैं प्रॉपर आप लोगों से कनेक्ट नहीं हो पा रहा था, चूँकि समय निश्चित था।
ठीक है रजनीश जी, रजनीश जी अब मुद्दे पर आते हैं।
लेकिन जी
रजनीश जी देखिए, जिस तरह से आज बाहुबली आनंद मोहन की रिहाई हुई, आपकी पार्टी का अभी तक कोई स्टैंड समझ नहीं आ रहा है, क्योंकि देखिए एक तरफ गिरिराज जी हैं जो कह रहे हैं कोई बड़ी बात नहीं हुई है वहां पर।
जी ऐसा नहीं है, उन्होंने इस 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 संदर्भ में नहीं कहा है, लेकिन जो अभी अ, अ, बड़े भाई कह रहे थे उस उनकी बातों में मैं एक दो शब्द जोड़ना चाहूंगा कि अभी आपने देखा होगा बिहार में जातिगत जनगणना हुई।
हम्म
मुझे लगता है कि जैसा आपका कहना था कि इस पर ठीक से होमवर्क किया गया है और कहीं ना कहीं उनका ये उद्देश्य है इस विशेष व्यवस्था को लागू करने के पीछे कि एक जातिगत जनगणना को शायद किया ही गया है इसीलिए कि एक बड़े तबके को हम कैसे और किस तरह से प्रभावित कर सकते हैं, क्योंकि उनको ये लग रहा है कि अगर हम ठाकुर बिरादरी का या क्षत्रिय बिरादरी का हम वोट बैंक अगर आनंद मोहन के आसपास या उनके किसी प्रभाव क्षेत्र में है तो जाहिर सी बात है कि ये सारा कुछ जो है, जो ये व्यवस्थाएं बदली गई है, बनाई गई है, उनको ध्यान में रख करके ही बनाई गई, मुझे ऐसा लगता है।
हम्म हम्म
और ये उसकी परिणति है। आनंद मोहन आनंद मोहन के साथ के लोगों को छोड़ना तो उनकी मजबूरी है, क्योंकि आनंद मोहन के साथ बिना ऐसी कोई विधिक प्रक्रिया के वो संभव नहीं था। और विधिक प्रक्रिया जब अपनाई जाएगी तो जाहिर सी बात है कि उस प्रक्रिया के अंतर्गत और जितने भी लोग आएंगे उन सबको उसका लाभ मिलेगा, जो अभी हुआ है आनंद मोहन के साथ बाकी लोगों की रिहाई के साथ साथ। जी
हम्म चलिए ठीक है रजनीश जी, लौटूंगी आपके पास। आ, तो देखिए इसी को लेकर हम बातचीत कर रहे हैं कि जिस तरह से आज आनंद मोहन की रिहाई हुई है, क्योंकि लगातार बिहार सरकार को घेरा जा रहा है और उनकी रिहाई को दो हज़ार चौबीस से लगातार जोड़कर देखा जा रहा है। आपको ग्राफिक्स के जरिए पूरा ये जो मामला था कहां से शुरू हुआ और कहां पर आकर यह पहुंच चुका है, ग्राफिक्स के जरिए पूरी स्टोरी आपको समझाते हैं।
जी।
तो देखिए डी एम की हत्या के मामले में दरअसल आपको बता दें कि आनंद मोहन को सजा हुई थी। तो देखिए साल उन्नीस सौ चौरानवे को गोपालगंज के डी एम जी कृष्णैया की हत्या में आपको बता दें कि आनंद मोहन का नाम आया था और इस मामले में दो हज़ार सात में कोर्ट ने आनंद मोहन को सजाए मौत की सजा सुनाई थी। हालांकि आपको बता दें कि बाद में यह सजा आजीवन कारावास में बदल गई थी। आनंद मोहन को ना तो हाई कोर्ट से राहत मिली और ना ही सुप्रीम कोर्ट से। उसके बाद पंद्रह सालों तक सजा काटने के बाद आनंद मोहन अब नीतीश सरकार के एक फैसले से रिहा हो गया है, जिसके बाद सियासत भी अब तेज हो चुकी है।
तो देखिए किस केस में आनंद मोहन ने सजा काटी। देखिए चार दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे को छोटन शुक्ला की हत्या हुई। आनंद मोहन की पार्टी के नेता थे, आपको बता दें, छोटन शुक्ला। उसके बाद पांच दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे को मुजफ्फरपुर में जोरदार हंगामा हुआ। आनंद मोहन की अगुवाई में प्रदर्शन भी वहां पर हुआ। आनंद मोहन ने भीड़ को उकसाया। प्रदर्शन के दौरान कृष्णैया गोपालगंज लौट रहे थे, आपको बता दें। उसके बाद गुस्साई भीड़ का कृष्ण कृष्णैया की गाड़ी पर हमला भी हुआ। जो भीड़ थी उनकी तरफ से उनकी गाड़ी पर हमला किया गया। पहले उनको पीटा गया और फिर गोली मारकर हत्या कर दी गई। तो देखिए ऐसी क्या मजबूरी रही कि सुबह साढ़े चार बजे रिहाई इतनी जरूरी हो गई, इस पर भी देखिए सवाल लगातार बना हुआ है। तो आपको बता दें सुबह साढ़े चार बजे जेल से उसकी रिहाई हुई। शाम साढ़े चार बजे पेजे पेरो बजे पेरोल के बाद सरेंडर किया गया था। तो देखिए सुशासन बाबू के राज में जेल भी और रिहाई भी। जुलाई दो हज़ार बारह को हत्या के केस में जेल ग... इनको हुई थी, वो जेल गए थे और उसके बाद सत्ताईस अप्रैल दो हज़ार तेईस की बात करते हैं तो जेल से रिहाई हो गई आनंद मोहन की। अब रजनीश जी, मैंने सुना आपको, और अगर हम इस बीच देखिए बात करते हैं, क्योंकि लगातार ये भी कहा जा रहा है अब दो हज़ार चौबीस सामने है, कहीं ना कहीं इसको वोट बैंक से जोड़कर भी देखा जा रहा है, क्योंकि अगर हम आनंद मोहन की बात करते हैं तो देखिए छह से आठ प्रतिशत अगर बिहार की बात करें तो देखिए वहां पर राजपूत हैं। अगर हम उनकी फीसदी की बात करते हैं, बिहार में लगभग तीस से पैंतीस विधानसभा सीटें हैं जिस पर राजपूत वोट बैंक है और कहीं ना कहीं उन्हीं को रिझाने की कोशिश की जा रही है। क्योंकि देखिए हम अगर हम बाकी राज्यों में बात करते हैं, उत्तर प्रदेश में ही देखिए यहाँ पर जिस तरह से बाहुबली अतीक अहमद की हत्या की गई, उससे पहले एनकाउंटर हुआ, लगातार अपराधियों पर, माफियाओं पर शिकंजा सरकार की तरफ से किया जा रहा है। अगर हम यहाँ पे बिहार की बात करते हैं, देखिए अगर कोई और ऐसा चेहरा होता, बाहुबली होता जिसकी जि, जिसको आपकी पार्टी नापसंद कर दी, तो उस पर तो आप सारे फूट पड़े होते, अब तलक टूट पड़े होते, लेकिन ऐसा यहाँ पर देखने को नहीं मिला।
नहीं, ऐसा नहीं है। अगर फूट नहीं पड़े तो इसका हम लोग समर्थन भी नहीं करते हैं ना, भारतीय जनता पार्टी इस बात का समर्थन करती है।
हम्म
आपने देखा होगा जैसे संवैधानिक रूप से हर राज्य को कानून के अपने उपयोग उपयोगिता के या उसमें बदलाव के लिए उसको अपने विशेषाधिकार प्राप्त हुए हैं। आपने देखा होगा पिछले आ, साल एक घटना आपके संज्ञान में होगी कि जब यहाँ पर जो प्रदर्शनकारी होते थे, उन प्रदर्शनकारियों को जब किसी चीजों के लिए मना किया जाता था वो नहीं मानते थे, तो उन प्रदर्शनकारियों की बाकायदा तस्वीर लगाई जाती थी, जिन तस्वीरों के संदर्भ में माननीय उच्च न्यायालय ने संज्ञान में लिया और उस पर उच्च न्यायालय ने ऑब्जेक्शन किया।
हम्म
अब हमारे पास चूंकि उसका संवैधानिक अधिकार नहीं था, तो उन परिस्थितियों में उसी कानून की प्रक्रिया में उसमें बदलाव करके और बाकायदे विधानसभा से उसको सत्र बुला करके उसमें उसमें बदलाव करके ये व्यवस्था लागू की गई कि नहीं, हम ऐसा कर सकते हैं। क्योंकि विधायिका की भी अपनी अपने अधिकार हैं, विधायिका के अधिकारों का उपयोग भ्रष्टाचार हो या फिर उसमें अपराध को कम करने की प्रक्रिया हो, उसके लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने उसका उपयोग किया। जबकि यही आप इस संदर्भ में आप देखेंगे तो बिहार सरकार ने उसका उपयोग किस संदर्भ में किया, तो एक अपराधी को कैसे और किस तरह से बचाया जा सकता है या किस तरह से उसको छुड़ाया जा सकता है, इसके लिए उन्होंने उपयोग किया। तो ये सबके
ठीक है, ठीक है रजनीश जी, लौटूंगी आपके पास।
भरोसा होगा या नीतीश सरकार को ऐसा लग रहा होगा कि हम ऐसा करके इसका लाभ ले सकते हैं, इसलिए उन्होंने ऐसा किया।
ठीक है, ठीक है अरविंद जी, अगर हम यहाँ पर दो हज़ार चौबीस की बात करते हैं, आनंद मोहन की रिहाई से आने वाले चुनाव में बिहार की तस्वीर क्या बनेगी, आप किस तरह से इसको देख रहे हैं, किस तरह से समझा पाएंगे?
जी देखिए, तस्वीर तो जाहिर सी बात है कि अगर नीतीश जी ने इस तरह का कोई आ,
रजनीश जी, रजनीश जी, मेरा जो सवाल था वो अरविंद जी से था, मैंने कहा था मैं आपके पास लौटूंगी।
तो उनकी अपनी योजना होगी, लेकिन मुझे लग, नहीं लगता है कि इसका कोई बहुत बड़ा लाभ उनको चुनाव में दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव में उनको मिलेगा, क्योंकि जनता ऑलमोस्ट तय कर चुकी है केंद्र की राजनीति में भारतीय जनता पार्टी बात को, वो चाहे बिहार की जनता हो या पूरे देश की जनता हो, कि देश की किसी भी प्रदेश की मैं बात कर रहा हूँ, उसमें किसी भी तरह का उसको कोई संदेह जरा सा भी नहीं है।
अरविंद जी जी हम्म रजनीश जी आप सुन रहे हैं मुझे?
इसलिए ये स्पष्ट है कि इनकी अपनी योजनाएं हो सकती हैं, उन योजनाओं को कोई बहुत बड़ा बहुत, बहुत बड़ा नुकसान भाजपा को नहीं होने वाला।
अरविंद जी, सवाल मेरा ये है कि अगर हम दो हज़ार चौबीस की बात करते हैं तो जिस तरह से आनंद मोहन की आज रिहाई हुई है, उनकी रिहाई का कितना असर अब बिहार में देखने को मिलेगा?
जी
क्योंकि देखिए अभी तो स्पष्ट नहीं है वो किस पार्टी के साथ जाएंगे, लेकिन किस तरह से बिहार की तस्वीर बदलेगी अगर हम चुनावों के मद्देनजर देखते हैं तो?
देखिए स्वाति जी, एक कहावत है ना कि खलनायकों की लोकप्रियता का फंडा सिर्फ फिल्मों में ही नहीं चलता है, सियासत की दुनिया में खूब चलती है और बिहार में तो दौड़ती है। और और जो है उसी सियासत को आजमाने की कोशिश जो है नीतीश कुमार किए हैं। देखिए, स्वाभाविक रूप से जो जे डी यू का और आर जे डी का आकलन वह यह है कि जो जिस क्षेत्र से आनंद मोहन आते हैं, कोसी क्षेत्र से आते हैं, वो जो बेतिया है, वैशाली है, हाजीपुर है, दरभंगा है, मोतिहारी है, शिवहर है, वहाँ जो है वहाँ पे सवर्ण मतदाता जो है काफी कुछ असर डालता है और हार जीत के निर्णय को अपने अपने दम पर बदल देता है। तो कहीं ना कहीं उसी को टारगेट टारगेट किए जाने की कोशिश की है, पहली चीज।
हम्म
लेकिन मजेदार बात यह देखिए कि जहां से बेसिकली ये आते हैं शिवहर से और वैशाली के चुनाव को आप देखेंगे तो लोजपा जो है लगातार जो है भाजपा के समर्थन से दो हज़ार चौबीस में भी और उन्नीस में भी अपनी कैंडिडेट को जिताने में कामयाब रहे। शिवहर में देखिए कि वो लगातार जो है वहां से तीन बार रमा देवी जो है दो हज़ार नौ में, चौदह में, उन्नीस में लगातार जीतती रही है। मजेदार बात एक और है कि जो आनंद मोहन के बेटे हैं और पत्नी है आर जे डी में है, तो उनका असर कहाँ चला जाता है?
हम्म
आखिर वो अपने पिता का ही तो प्रतिनिधित्व करते हैं और अपने पति का प्रतिनिधित्व करते हैं। तो मुझे लगता है कि राजपूत वोटों पर कोई खास असर पड़ने वाला नहीं है, पहली चीज। उसका कारण एक है, एक दौर था जब बिहार में या, या भारत के किसी भी राज्य में जब रॉबिन हुड के कंधे पर सवार होकर के सत्ता सिंहासन तक दूरी तय कर ली जाती थी। लेकिन आज की तारीख में मैं उत्तर प्रदेश को ही देखता हूं तो यहाँ पे अपराधियों का जीतना बहुत मुश्किल हो गया है।
हम्म
आने वाले वक्त में आप देखेंगे कि बिहार में भी ऐसे लोगों को जनता जो कभी भी स्वीकार नहीं करेगी और वैसे वैसे हत्यारों को।
हम्म
मजेदार बात यह है कि जो दलित समाज के हिमायती लोग करते हैं, बाबू जगजीवन राय राम का यह बिहार जो क्षेत्र रहा है, जो जो हाशिए के लोगों की बात किया करते थे, कर्पूरी ठाकुर भी हाशिए के लोगों की बात करते थे और हाशिए के लोग की एक एक जो है लोक अधिकारी की जो है हत्या कर दी जाती है, तो क्या उम्मीद आप कर सकते हैं कि जे डी यू और आर जे डी को दलित बिरादरी का जो लगभग जो है चालीस लगभग सीटों पर जो प्रभाव पड़ता है, क्या उनको वोट देगा? कतई नहीं देगा। देखिए, बिहार में जिस तरह बाकी राज्यों में जातीय अस्मिता का अपना एक जो है औरा है, बिहार में भी है। डॉक्टर लोहिया कहा करते थे अक्सर कि जाति एक बीमा है जिसका प्रीमियम नहीं चुकाना पड़ता और लाभ कमा लिया जाता है। तो शायद नीतीश कुमार और आर जे डी जो है उसी उसी को मान करके चल रही है कि जातियों के, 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 के कंधे पर सवार होकर के जो चुनावी बैतरणी है दो हज़ार चौबीस का, उसको पार कर लेंगे। लेकिन मुझे लगता है कि बहुत बड़ा मुद्दा बनेगा। भले ही राजनीतिक दल भाजपा के जैसे प्रवक्ता जी बैठे हैं यहाँ पे, भले उस पर स्पष्ट रूप से कहें या न कहें कि हमारी पार्टी का इस पर क्या राय है, शायद इन्हें भी डर लगता होगा कि अगर हम विरोध करेंगे तो राजपूत वोट जो कि भाजपा के साथ वहां पर वो बिदक सकता है।
हम्म
लेकिन मेरा मानना है कि आम जनमानस में यह मुद्दा बने या न बने, जरूर घर कर गया है कि नीतीश जो सुचिता की राजनीति की पैरोकारी करते थे, आज जो है एक हत्यारे की रिहाई करके जो है उसका महिमा मंडन करके जो है जिस तरह राजनीति को जो है साधने की कोशिश कर रहे हैं, मुझे लगता है उनके राजनीतिक करियर का सबसे नकारात्मक पक्ष है, सबसे विभत्स रूप रूप है। और उसके बाद अब उनको जो है नैतिकता राजनीति की और सुचिता पर बात करने का कोई नैसर्गिक अधिकार नहीं रह जाता है। स्वाति जी।
चलिए ठीक है अरविंद जी, अरविंद जी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम बातचीत के लिए, और रजनीश जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम बातचीत के लिए। तो देखिए दो हज़ार चौबीस ज्यादा दूर नहीं है, तमाम पार्टियां इसको लेकर रणनीति तैयार की कर रही है, लेकिन इस बीच देखिए आनंद मोहन की रिहाई पर लगातार सवाल खड़े किए जा रहे हैं। दो हज़ार चौबीस की बात की जाए तो देखिए बिहार में स्वर्ण वोटरों की बात की जाए तो लगभग पंद्रह फीसदी है और ये स्वर्ण वोटर्स कहीं ना कहीं बीजेपी को ज्यादा सपोर्ट भी करते हुए दिखते हैं और कहीं ना कहीं यही वजह है क्योंकि देखिए आज अगर बीजेपी को सुना जाए तो उनकी तरफ से कहा गया कि कोई बड़ी बात नहीं है जिस तरह से उनकी रिहाई हुई। दूसरी तरफ देखिए बिहार सरकार के ऊपर भी लगातार सवाल खड़े किए जा रहे हैं क्योंकि वोटर को साधने के लिए कहीं ना कहीं उनकी रिहाई महत्वपूर्ण ये मानी जा रही है अगर हम बिहार सरकार की बात करते हैं। इसी को लेकर आज हम बातचीत कर रहे थे। फिलहाल मेरे साथ इतना ही, नमस्कार।